नमस्कार दोस्तों नमस्कार दोस्तों मेरा मेरा नाम है मेरा नाम है Imaandar Sharma Imaandar Sharma. स्वागत है आप सभी का। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है Imaandar Sharma और आप देख रहे हैं ईमानदार इंटरव्यू। और आज हमारे साथ हैं हमेशा नए सब्जेक्ट चुनने वाले एक सामाजिक कार्यकर्ता Ayushmann Khurrana. और हमारे साथ हैं the new rising star and future of Bollywood Gajraj Rao
L O L
और उनके छोटे बेटे Jeetu. हाय छोटू।
छोटू।
खैर, मैंने शुभ मंगल ज़्यादा सावधान का ट्रेलर देखा और आप सभी को बधाई हो।
Thank you
का ट्रेलर देखना चाहिए और सीखना चाहिए कि कैसे ट्रेलर काटते हैं। वैसे Jeetu, ट्रेलर देखने के बाद लड़कियाँ आपके पीछे पड़ गई हैं अपने भाई का रिश्ता कराने के लिए। गजराज जी, मैं आपके फिटनेस का फ़ैन हूँ। तो आप हमें ये राज बताइए कि 48 साल की उम्र में भी आप महज 60 साल के कैसे लग लेते हैं?
जैसे वैसे जैसे आप 47 के हैं और कोशिश करते हैं यंग लगने की।
तो ये तो आपने औकात दिखा दी मेरी। आयुष्मान, बुरा मानेंगे तो एक बात पूछूँगा।
जी। पूछ लीजिए बुरा तो मान ही नहीं सकते हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं?
मेरे अंदर आपके लिए बहुत गुस्सा है।
आक्रोश नहीं।
गुस्सा है। मैं दिन भर खाली बैठने का अपना काम करके अपनी गर्लफ्रेंड के साथ रात को 120 रुपए की टिकट कटा के सिनेमा जाता हूँ, लेकिन अब वो कहानी की वजह से फ़िल्म देखने लगी है। दोस्त, हमारे बीच कुछ होगा कि नहीं होगा?
अच्छा है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
हमारी प्राइवेसी में खलल क्यों डाल रहे हो आप?
आप दूसरी बार देख लीजिए पहली बार फ़िल्म देख लीजिए दूसरी बार अपनी फ़िल्म बना लीजिए वहाँ बैठ के।
पैसा कौन देगा? कितना उधार लूँगा मैं अपने पापा से बिना बताए? Jeetu, आमतौर पे सेलिब्रिटीज से आलू प्याज के दाम पूछ लिए जाते हैं, ये जानने के लिए कि उनको ये सब मालूम है कि नहीं।
हम्म।
लेकिन मैं आपसे ये सब नहीं पूछूँगा क्योंकि आप सेलिब्रिटी नहीं हैं। मैं
जी।
ये तो ये तो सबको पता है कि आप एक वर्जिन हैं, लेकिन लोग ये नहीं जानते कि आपने मुंबई में सात साल तक स्ट्रगल किया है। लोगों को लगता है आपने दस साल तक स्ट्रगल किया है। अब इतनी मेहनत के बाद आप फाइनली बॉलीवुड में स्ट्रगल करने जा रहे हैं, तो हमें ये बताइए कि खर्चा चल जाता है आपका कि पापा से मंगाना पड़ता है?
नहीं नहीं मैं पापा से नहीं मम्मी से मंगा लेता हूँ इधर उधर करके।
हाँ, तो वो देख के लगता है कि आप तीन दिन से भूखे तो ज़रूर हैं।
प्रमोशन कर रहा हूँ इसलिए भूखा हूँ।
ठीक है। गजराज जी, अब मैं आपसे लात खाने वाले काम करूँगा। गजराज जी, आपके और नीना जी के बीच डेटिंग रूमर्स हैं।
रूमर्स नहीं है।
आप दोनों को अक्सर एक साथ मुंडन पार्टी में, जनेऊ पार्टी में आशीर्वाद देते हुए पाया जाता है। जिस फ़िल्म में वो काम करते हैं, उस फ़िल्म में आप भी काम करते हैं सिफारिश लगा के। ऐसा लगता है आप लोगों का कोई कॉम्बो ऑफ़र चल रहा है। और इस बार तो उसमें कूपन कोड लगा के आपने Jeetu को भी ले लिया है।
मैं एक यही कन्फेशन करना चाहता हूँ कि नीनू ने मुझे
नीनू सो क्यूट नीनू।
नीनू ने मुझे फ्रेंड जोन कर दिया है और इस वजह से वो आज यहाँ पर भी नहीं आई है।
तो एक काम क्यों नहीं करते? हम दोनों कहीं कोने में चल के रोते क्यों नहीं है? मैं भी फ्रेंड जोन हूँ। मैं संभावनाओं से घिरा हुआ हूँ, लेकिन मेरी संभावना किसी और से घिरी हुई है। आयुष्मान, अब मैं व्यूज़ बढ़ाने के लिए आपसे कुछ उल्टा सीधा पूछूँगा।
जी। पूछ लीजिए उल्टा सीधा।
आयुष्मान, आपको हर फ़िल्म में कोई ना कोई बीमारी होती है। शुभ मंगल सावधान में आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की बीमारी थी, बाला में आप गंजे थे और नौटंकी साला में आपको खराब एक्टिंग की बीमारी थी।
जी जी जी।
इस फ़िल्म में अब आपको होमोसेक्सुअलिटी की बीमारी है।
बीमारी नहीं है। होमोसेक्सुअलिटी बीमारी नहीं है ये नॉर्मल है नेचुरल है इसे आप बीमारी नहीं कह सकते।
तो ये बीमारी नहीं है, इसके लिए प्राणायाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
बीमारी है ही नहीं जब बोल रहा हूँ ना तो मैं।
तो आप ये बोल रहे हैं कि मैं मानसिक रूप से बीमार हूँ कि इसे बीमारी समझ रहा हूँ?
हो मानसिक रूप से बीमार अगर तुम इसको बीमारी समझते हो तो।
अच्छा सॉरी।
हम्म।
तो देखिए, ये लॉजिकल बातें करके आप इंटरव्यू का मिनट बढ़ा रहे हैं। Jeetu, अब मैं आपके मुँह लगता हूँ, क्योंकि आजकल आप बहुत मुँह लग रहे हैं।
जी। हम्म।
तो Jeetu, एक ऐसा लड़का जिसने इंजीनियरिंग की, फिर तीन साल मेहनत करके बैक क्लियर किए, फिर वो टीवीएफ की वीडियोस में आने लगा और आज वो Ayushmann Khurrana के साथ बैठा है।
हम्म।
Imaandar Sharma की जर्नी हम बाद में देखेंगे। पहले आपसे कुछ क्वेश्चन पूछते हैं। मैं आपसे एक ऐसा सवाल पूछूँगा जो आज तक आपसे किसी ने नहीं पूछा होगा कि कोटा फैक्ट्री सीज़न टू कब आ रहा है?
टाइम लगेगा उसमें ऐसे आ, ये कोई इंटरव्यू तो है नहीं कि भूखे पेट आए और आ, ले लिया। मेहनत लगती है कोटा फैक्ट्री बनाने में तो उसकी राइटिंग चल रही है टाइम लगेगा।
हाँ तो लग रहा है कि आप थोड़ा पीछे हैं, लेकिन आप पीछे नहीं हैं, बस थोड़ा लेट है।
हम्म।
साथ में देखेंगे और डिसलाइक करेंगे। आयुष्मान, क्या आप सिर्फ़ सामाजिक मुद्दों पर फ़िल्म बनाते हैं?
जी।
आप अपनी शादी की वीडियो में नहीं आए क्योंकि उसमें कोई मुद्दा नहीं था। आपको अगर धूम फोर भी ऑफ़र की जाए तो उसमें अगर आप चोरी करेंगे तो दहेज का सामान चोरी करेंगे, ताकि दहेज प्रथा पे एक चोट की जा सके। लोगों को फ़िल्म फेयर जीतना होता है, आपको रोमन मैग्सेसे अवार्ड जीतने की चुल लगी है।
चल।
तो इतना कुछ अगर आप कर ही रहे हैं तो लगे हाथ आप चुनाव लड़के हार क्यों नहीं जाते?
हाँ, चुनाव तो मैं लड़ना भी नहीं चाहता मैं एक्टिविस्ट नहीं हूँ मैं एक्टर ही हूँ। चुनाव लड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है।
तो एक एक्टर ही रहिए और वो ढंग से कीजिए। गजराज जी, आप एक शालीन और शांत स्वभाव के व्यक्ति हैं। आप ऐसे मुस्कुराते हैं जैसे आप पे कोई लोन नहीं है। आपके व्यक्तित्व में एक ठंडक है जिसे देख के एसी बंद करने का मन करता है। मुझे भी आपकी तरह प्यार से बात कर... अरे यार तुम पीछे से हटो ना, इंटरव्यू चल रहा है। अच्छा कैमरामैन हो, ठीक है। गजराज जी, जब आपका कोई बटुआ चोरी करता है तो आप खुद के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाते हैं।
मेरा बटुआ चोरी हुआ ये तो मैंने किसी को बताया नहीं। तुम्हें कैसे मालूम? लाओ निकालो। अबे निकालो बटुआ। पैन कार्ड आधार कार्ड सब कुछ उसमें लाओ दो दो दो।
मेरे पापा की तरह हैं आप, मैं आपकी बात नहीं मानूँगा। <laughs> Jeetu, शुभ मंगल सावधान में आयुष्मान की वाइफ इनसे सेटिस्फाइड नहीं थी और इनका ओरिएंटेशन भी बदल चुका है, ये अब आपके साथ हैं।
जी।
तो are you satisfied by his performance? नहीं, आप आप गलत समझ रहे हैं, मैं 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 सेक्स की बात कर रहा हूं।
हम गलत लोग हैं हम गलत ही समझते हैं।
तो आप गलत समझे सेक्स की बात कर रहा हूँ।
हाँ मतलब I am satisfied.
तो आप पहले इंसान हैं जो सेक्स के बाद भी वर्जिन है। तो अब आप लोग वो चीज कर लीजिए जिसके लिए आपने इतना अपमान सहा, प्रमोशन।
जी। देखिए हमारी फ़िल्म आ रही है 21 फरवरी को और Imaandar Sharma जी ने बहुत ही ईमानदारी से हमें बताया क्या करना चाहिए हमें। हमारी फ़िल्म है शुभ मंगल ज़्यादा सावधान जीतेगा प्यार सह परिवार बहुत ही पारिवारिक फ़िल्म है। ये इंटरव्यू चाहे पारिवारिक नहीं था लेकिन फ़िल्म हमारी पारिवारिक है।
तो आप सब लोग आइए सपरिवार और फ़िल्म देखिए, मज़ा आएगा आपको बहुत और आप डेफिनेटली कुछ अच्छा लेके जाएँगे। सो वॉच it.
तो दोस्तों अब यहाँ पे खत्म होता है कैमरे का भाड़ा और कॉस्ट्यूम का भाड़ा। तो आप लोग ख्याल रखिए अपना। पीस आउट दोस्तों।
हाय गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share subscribe TVF.
यही बोल सकता है।
<laughs>